राधे राधे भक्तों, पिछले वीडियो में हमने बताया था कि भगवान कृष्ण की शरणागति करके हम maya se कैसे बच सकते हैं। अब इस वीडियो में बताएँगे कि शास्त्रों का आश्रय लेकर हम maya se कैसे बच सकते हैं। शुरू करते हैं। शास्त्रों के प्रति अटूट विश्वास के साथ शास्त्रों को गहनता और विश्लेषणात्मक रूप से पढ़ना, सुनना और जीवन में उतारना चाहिए। साधु शास्त्र कृपाय यदि शोणमुख हय, सई जीव निस्तरे maya ताहारे छाड़े। श्री चैतन्य चरितामृत मध्य लीला। अर्थात यदि कोई बद्ध जीव किसी ऐसे साधु पुरुष की कृपा से कृष्ण भावना भावित हो जाता है जो उसे शास्त्रों का उपदेश देता है और उसे कृष्ण भावना भावित होने में सहायता देता है, तो वह बद्ध जीव maya के पाश से मुक्त हो जाता है, क्योंकि maya उसे छोड़ देती है। शास्त्र भगवान श्री कृष्ण की वाणी है, इसलिए शास्त्र शाश्वत सत्य हैं। हमें शास्त्रों को यथारूप समझकर उनका पालन करना चाहिए। शास्त्रों की कृपा से हम maya के चंगुल से बच सकते हैं। वह भगवत भक्ति जो उपनिषदों, पुराणों तथा नारद पंचरात्र जैसे प्रमाणिक वैदिक ग्रंथों की अवहेलना करती है, समाज में व्यर्थ ही उत्पात फैलाने वाली है। जो शास्त्रों के आदेशों की अवहेलना करता है और मनमाने ढंग से कार्य करता है, उसे ना तो सिद्धि, ना सुख और ना ही परम गति की प्राप्ति हो पाती है। बद्ध जीव स्वयं के प्रयत्न से अपनी कृष्ण भावना को जागृत नहीं कर सकता। इसलिए भगवान श्री कृष्ण ने अहेतुकी कृपावश वैदिक साहित्य तथा उसके पूरक पुराणों का सृजन किया है। भगवान श्री कृष्ण ने जीवों पर अहेतुकी कृपा करने हेतु वेद पुराणों की रचना की है, ताकि जीव maya के चक्र से छूट सकें। श्री कृष्ण को भूलने वाले जीव को भगवान कृष्ण शास्त्रों और परमात्मा के द्वारा यह ज्ञान देते हैं कि भगवान श्री कृष्ण ही परम भोक्ता हैं और बद्ध जीव को maya के चंगुल से छुड़ाने वाले हैं। भगवान ने श्रील व्यासदेव के रूप में वेद, पुराण, उपनिषद आदि को साहित्य का आकार दिया, परंतु उन, परंतु उनको संतुष्टि नहीं हुई। कलयुग के लोगों के लिए उन्होंने फिर महाभारत की भी रचना की। वह अपनी दिव्य दृष्टि से देख पा रहे थे कि किस प्रकार से कलयुग के लोग मंद बुद्धि और दुर्भाग्य को लेकर जन्म लेंगे। उनके लिए वेद, उपनिषद आदि को समझना संभव नहीं होगा। महाभारत का अध्ययन और अनुसरण करके वे कम से कम स्वर्गलोक तक जा सकेंगे, परंतु इतना करने के पश्चात भी वह असंतुष्ट ही रहेंगे।
तब व्यासदेव जी के गुरु जी नारद मुनि का आगमन होता है। नारद मुनि कहते हैं कि यह वेद, उपनिषद और पुराण आदि की रचना करके आपने बहुत ही गर्हित कार्य किया है, क्योंकि कलयुग के मनुष्य इंद्रिय तृप्ति पर अधिक ध्यान देने वाले होंगे और आपकी इन रचनाओं से वे और भटक जाएँगे। वह वेदों की उन अलंकारिक भाषाओं के द्वारा आकृष्ट होंगे जो उनकी इंद्रिय तृप्ति को बढ़ावा देंगी। नारद मुनि ने श्री व्यासदेव जी को कहा, हे महामुनि, यद्यपि आपने धार्मिक कृत्य इत्यादि चार पुरुषार्थों का विस्तार से वर्णन किया है, किंतु आपने भगवान वसु, वासुदेव जी की महिमा का वर्णन नहीं किया है, अर्थात भगवान श्री कृष्ण का गुणगान नहीं किया है, इसलिए आपको अधूरापन सा महसूस हो रहा है। भगवान श्री कृष्ण के गुण कीर्तन के बिना कोई भी शांति प्राप्त नहीं कर सकता, मुक्ति तो दूर की बात है। इसलिए नारद मुनि श्री व्यासदेव जी को यह उपदेश देते हैं कि वह जनसाधारण के कल्याण के लिए एक ऐसे ग्रंथ की रचना करें जिसमें भगवान श्री कृष्ण के नाम, रूप, गुण, लीला आदि का वर्णन हो। इसलिए भले ही अन्य साहित्य जिसकी कितनी ही भली भांति रचना की गई हो, वह किसी के उद्धार का कारण नहीं बन सकता, परंतु ठीक से ना रचा गया ऐसा साहित्य जो श्री कृष्ण की महिमा का गुणगान करता हो, वह पतित जीवात्माओं के उद्धार का कारण बन सकता है। यही अंतर है भगवान श्री कृष्ण के विषय में लिखे गए साहित्य और अन्य साहित्य में। आत्म साक्षात्कार का ज्ञान अगर कृष्ण रहित हो तो उससे कोई लाभ नहीं होता है। सकाम कर्मियों के विषय में तो कहना ही क्या, जो केवल अपने इंद्रिय तृप्ति के लिए शास्त्रों का पालन करते हैं। जो वाणी संपूर्ण ब्रह्मांड के वायुमंडल को परिशुद्ध करने वाले भगवान की महिमा का वर्णन नहीं करती, उसे साधु पुरुष कौवे के तीर्थ स्थान के समान मानते हैं। क्योंकि परमहंस पुरुष दिव्य लोक के वासी होते हैं, अतः उन्हें ऐसे तीर्थ स्थान में कोई आनंद नहीं मिलता। नारद मुनि ने श्री व्यासदेव जी से कहा कि सामान्य लोगों में भोग करने की प्रवृत्ति होती है। अब आपने उन ग्रंथों की रचना करके ऐसे लोगों को और अधिक प्रोत्साहित कर दिया है। यह अत्यंत घृणित और अनुचित कार्य है, क्योंकि सामान्यतः लोग महान लोगों की बातों को मानते हैं और इस प्रकार से व्यासदेव की बातों को प्रमाण के रूप में मानकर वे और अधिक इंद्रिय तृप्ति करेंगे और शास्त्रों के विधि निषेधों का भी पालन नहीं करेंगे।
नारद मुनि ने श्री व्यासदेव जी को भगवान वासुदेव की महिमा का वर्णन करते हुए एक अन्य ग्रंथ श्रीमद् भागवतम की रचना करने का परामर्श दिया। इसके अध्ययन से हम maya के चंगुल से पूर्णतः छूट सकते हैं। श्री व्यासदेव ने समाधि में श्री कृष्ण की दिव्य लीला का दर्शन किया और नारद मुनि के प्रस्थान के पश्चात उन्होंने maya se संपूर्णतः छुटकारा दिलाने वाले सर्वोत्तम ग्रंथ श्रीमद् भागवत की रचना की। यह भागवत पुराण सूर्य के समान तेजस्वी है और धर्म, ज्ञान आदि सहित कृष्ण द्वारा अपने धाम चले जाने के पश्चात ही इसका उदय हुआ। जिन लोगों ने कल युग में अज्ञान के गहन अंधकार के कारण अपनी दृष्टि खो दी है, उन्हें इस पुराण से प्रकाश प्राप्त होगा। यह भागवत पुराण ही अमल पुराण है, जिसका अध्ययन करके हम maya से पार पा सकते हैं। अगले वीडियो में हम maya से कैसे बचा जाए साधु संग के द्वारा, इस पर चर्चा करेंगे। अगला वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे सब्सक्राइब के बटन को दबाइए और लाइक और शेयर भी कीजिए। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे।